नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर दो हज़ार उन्नीस के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जनरल स्टडी पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये सभी एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे इस आर्टिकल की डिस्कशन में। देखो, डिजिटल पेमेंट्स हमारे देश में पिछले कुछ समय से काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही हैं, वॉल्यूम वाइज भी और वैल्यू वाइज भी। वॉल्यूम वाइज मतलब डिजिटल पेमेंट्स की जो संख्या है वो भी बढ़ रही है, और वैल्यू वाइज मतलब डिजिटल पेमेंट्स जितने अमाउंट का होता है वो अमाउंट भी बढ़ रहा है। डिजिटल पेमेंट्स के देखो काफ़ी सारे बेनिफिट भी होते हैं। आप कहीं पर भी बैठे डिजिटल पेमेंट कर सकते हो, आपको बैंक में जाने की आवश्यकता नहीं है, या फिर किसी पर्सन को पैसे देने हैं तो इन फिजिकल आपको जाने की आवश्यकता नहीं है, कुछ कैरी आपको करने की आवश्यकता नहीं है। सिक्योर ट्रांजैक्शंस हैं, फाइनेंशियल इंक्लूजन होता है, डिजिटल पेमेंट्स पर incentive, cashback offer, promotional schemes ये सब भी अवेल किए जा सकते हैं। कैश को खोने का डर नहीं है। नोट आप अगर किसी पर्सन को देते हो तो कई बार कुछ नोट नकली निकलने का डर रहता है कि नोट नकली निकल गया, लेकिन डिजिटल पेमेंट आप करते हो तो इस प्रकार का कोई डर नहीं है। कैश की तरह कैश को हैंडल करने का डर नहीं है। आप बड़ी संख्या में कैश एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेकर जाते हो तो डर लगा रहता है कहीं कोई बैग लूट ना ले, लेकिन डिजिटल पेमेंट में ऐसा कोई डर नहीं है। डिजिटल पेमेंट देखो काफ़ी तरह की होती है। यूजिंग बैंक अकाउंट्स जैसे N E F T, R T G S, I M P S, using cards for example debit cards, credit cards, A T Ms, point of sale machines, mobile payments जैसे U P I, U S S D, I M P S, mobile banking, mobile wallets जैसे Paytm, Amazon Pay, PhonePe, Aadhaar based system जैसे कि Aadhaar payment bridge, Aadhaar enabled payment services, micro A T Ms. तो ये सब हमने टाइप्स डिस्कस किए, एग्जांपल्स डिस्कस किए डिजिटल पेमेंट के। इसके बाद राइटर थोड़ा सा एवोल्यूशन पर चर्चा करते हैं। हमारे देश में डिजिटल पेमेंट्स इवोल्व कैसे हुई। राइटर कहते हैं इसके पीछे एक लंबी स्टोरी है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में आर बी आई के द्वारा एक डॉक्यूमेंट रिलीज किया गया था, पेमेंट सिस्टम्स इन इंडिया। इसके कुछ साल बाद यानी मार्च दो हज़ार चार में आर बी आई ने real time gross settlement system की सर्विस लॉन्च की और अराउंड उसी समय एन ई एफ टी की सर्विस भी आर बी आई के द्वारा लॉन्च कर दी गई। ये एक बार आप डिफरेंस देख लीजिए N E F T, R T G S और I am P S में। मिनिमम ट्रांसफर वैल्यू कितनी है? एक रुपये, दो लाख, एक रुपये। पेमेंट ऑप्शंस ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों हैं। I am P S सिर्फ ऑनलाइन है। Maximum transfer value no limit, I M P S में मैक्सिमम है दो लाख और आर टी जी एस में मैक्सिमम है नो लिमिट। एक यहाँ पे थोड़ा सा चेंज है, एन ई एफ टी की जो सर्विस है अब वो चौबीस घंटे अवेलेबल है।
और जल्द ही आर टी जी एस की सर्विस भी दिसंबर में चौबीस घंटे अवेलेबल हो जाएगी। बहुत कम देश ऐसे हैं जहां पर अभी एन ई एफ टी की जो सर्विस है वो चौबीस घंटे अवेलेबल है। चार्जेस कितने लगते हैं? एन ई एफ टी के नो चार्जेस, आर टी जी एस के नो चार्जेस और I am P S के जो चार्जेस हैं वो बैंक टू बैंक वेरी करते हैं। तो देखो, जब आर टी जी एस आया दो हज़ार चार में, तो उसके बाद स्टॉक मार्केट पे पेमेंट हो, गवर्नमेंट बॉन्ड ट्रेडिंग हो या फिर दूसरी कस्टमर पेमेंट्स हो, उनमें बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन आ गया। देखो, जो हर्षद मेहता स्कैम हुआ था उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में, उसका एक मेजर रीज़न ये था कि पेमेंट सिस्टम अच्छा नहीं था। तो आर टी जी एस जब आया दो हज़ार चार में, इस प्रकार के स्कैम की जो संभावना है बहुत ज़्यादा कम हो गई थी। और जैसा हमने डिस्कस किया, एन ई एफ टी आया बाद में, एन ई एफ टी आज चौबीस घंटे अवेलेबल है और R T G S R T G S भी जल्द ही चौबीस घंटे अवेलेबल हो जाएगा। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है, देखो आर बी आई ने जैसे जैसे डिजिटल पेमेंट्स को प्रमोट करना स्टार्ट किया, इससे हमारे देश में कैपिटल मार्केट में और कॉर्पोरेट वर्ल्ड में भी काफ़ी ट्रांसफॉर्मेशन आया। मैं आपको एग्जांपल देता हूं। देखो, डिजिटल पेमेंट से पहले शेयर मार्केट में जो ट्रेडिंग हुआ करती थी, मान लीजिए आपने किसी कंपनी के शेयर परचेज किए हैं आज यानी बाईस अक्टूबर को, तो फिर उस ट्रांजैक्शन को सेटल डाउन करने में लंबा समय लग जाता था। ट्रांजैक्शन को सेटल डाउन करना मतलब आपके बैंक से पैसे कट, कटना और आपके हाथ में शेयर्स आना, पूरा सेटल डाउन करने में समय लग जाता था। लेकिन डिजिटल पेमेंट्स आने के बाद में अब टी प्लस टू का टाइम लगता है। टी मतलब ट्रांजैक्शन डेट। आज आपने शेयर परचेज किए हैं तो दो दिनों के अंदर आपकी जो ट्रांजैक्शन है वो सेटल डाउन हो जाएगी। शेयर बेचे हैं तो फिर आपके जो डीमेट अकाउंट है उसमें से शेयर कट जाएंगे और आपके बैंक अकाउंट में पैसा आ जाएगा। लेकिन अब तो पेमेंट सिस्टम और भी ज़्यादा हमारे देश में स्ट्रोंग हो गया है। अब पेमेंट सिस्टम में जो पेमेंट्स हैं बहुत तेज़ी से एक्सचेंज हो जाती हैं। तो सेबी विचार कर रहा है टी प्लस टू भी छोड़िए, शेयर मार्केट में अगर ट्रांजैक्शन हुई है तो सिर्फ एक दिन का टाइम लगेगा। टी प्लस वन सिस्टम लाने पर सेबी अब विचार कर रहा है, ये जल्द भी आ भी जाएगा। और ये तब पॉसिबल हो पा रहा है क्योंकि हमारे देश में पेमेंट सिस्टम अब काफ़ी ज़्यादा स्ट्रोंग हो गया है। इसका फायदा देखो ये भी होगा कि ज़्यादा कैपिटल इन्वेस्टमेंट हमारे देश में आएगी और फाइनेंशियल मार्केट और ज़्यादा स्ट्रोंग होगी। इसके बाद देखो राइटर के द्वारा कहा जाता है पेमेंट सिस्टम जो हमारे देश में स्ट्रोंग है इसका credit payment corporation of India को भी जाता है। दो हज़ार नौ में आर बी आई ने दस लीडिंग बैंक्स को कहा था कि आप मिलकर इस प्रकार की पेमेंट कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया बनाइए, आगे नेशनल भी है, National Payment Corporation of India establish कीजिए रिटेल पेमेंट्स को हैंडल करने के लिए। वैसे आइडिया आर बी आई के द्वारा दो हज़ार पाँच में रखा गया था सबसे पहले, जब एक डॉक्यूमेंट रिलीज किया गया था, vision document on payment system two thousand five to two thousand eight। इस विजन डॉक्यूमेंट में रिलीज किया गया था आर बी आई के द्वारा दो हज़ार पाँच में, और सबसे पहले तब इस एन पी सी आई के आइडिया को आर बी आई के द्वारा रखा गया था। और ये आइडिया कैसे निकल के आया? दो हज़ार चार में चार मेंबर्स की एक टीम गई थी स्वीडन में, वहां पर सेंट्रल बैंक को स्टडी करने के लिए। स्वीडन के सेंट्रल बैंक का नाम है रिक्स बैंक। तो स्टडी के बाद इन चार मेंबर्स ने सजेस्ट किया था कि एक not for profit organisation establish की जाए, जैसे स्वीडन में है। स्वीडन में आठ बैंकों ने मिलकर वो not for profit organisation establish की है पेमेंट सिस्टम के लिए। तो हमारे देश में भी कुछ बैंक्स मिलके ये National Payment Corporation of India establish कर सकते हैं, और बाद में ये हुई भी कब? दो हज़ार नौ में। अब तो देखो छप्पन बैंक्स शेयर होल्डर हैं इस ऑर्गेनाइजेशन में। पहले सिर्फ दस बैंक थे, लेकिन अब शेयर होल्डर बैंक्स की संख्या बढ़ के छप्पन हो गई है। उन्नीस पब्लिक सेक्टर बैंक्स, सत्रह प्राइवेट सेक्टर बैंक्स, तीन फॉरेन बैंक्स, सात मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स, दस रीजनल रूरल बैंक्स। ये दो हज़ार आठ में इस्टाब्लिश हुई थी, दो हज़ार नौ में नहीं हुई थी। मैंने गलती से अभी दो हज़ार नौ बोल दिया था। इसके बाद राइटर का कहना है, देखो पिछले दस सालों में एन पी सी आई ने काफ़ी अच्छा काम किया है। N P C I supported by innovative technologies जैसे कि यू पी आई यानी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस और इमीडिएट पेमेंट सर्विस यानी I am P S, in technologies के साथ एन पी सी आई ने काफ़ी अच्छा काम किया है। और एन पी सी आई एक not profit company है, वो इसलिए है क्योंकि सरकार चाहती थी कि पब्लिक गुड एम होना चाहिए एन पी सी आई का, ना कि प्रॉफिट। तो ऐसी सिचुएशन में देखो अगर एन पी सी आई का प्रॉफिट एम नहीं है तो सर्वाइव करने के लिए सपोर्ट तो चाहिए ना, या तो आर बी आई सपोर्ट provide करे या फिर सरकार प्रोवाइड करे। लेकिन अब कुछ एक्सपर्ट्स ये सवाल उठा रहे हैं कि एन पी सी आई को एक फॉर प्रॉफिट कंपनी में तब्दील कर देना चाहिए ताकि कंपटीशन का सामना किया जा सके एन पी सी आई के द्वारा। और फॉर प्रॉफिट कंपनी अगर बनती है एन पी सी आई तो जो शेयर होल्डर्स हैं इतने सारे बैंक्स ये सब, इनको भी फायदा होगा क्योंकि एन पी सी आई पैसा कमाएगी और वो रेवेन्यू बटेगा इन सभी शेयर होल्डर्स में। बट देखो इसका विरोध किया जाता है राइटर के द्वारा। राइटर कहते हैं ये एक रिट्रोग्रेड स्टेप होगा। देखो वैसे जो आर टी जी एस या फिर एन ई एफ टी जैसी सर्विसेज हैं आर बी आई के द्वारा फ्री प्रोवाइड की जाती हैं, मत एक मकसद था, इसलिए आर बी आई फ्री ये सर्विसेज प्रोवाइड करता है कि डिजिटल पेमेंट को प्रमोट करना। वही मकसद एन पी सी आई के पास भी है। एन पी सी आई अगर बिल्कुल फ्री सर्विसेज प्रोवाइड करेगा या फिर बहुत ही कम रेट पे सर्विसेज प्रोवाइड करेगा तो हमारे देश में डिजिटल पेमेंट्स का एक्सपेंशन होगा ना। अगर एन पी सी आई पैसे चार्ज करने लग जाएगा तो फिर डिजिटल पेमेंट्स का एक्सपेंशन ज़्यादा अच्छे से नहीं हो सकेगा हमारे देश में, खास करके रूरल एरियाज में या फिर सेमी अर्बन एरियाज में। इसके बाद राइटर एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू रेज करते हैं मर्चेंट डिस्काउंट रेट से संबंधित। पहले तो मैं आपको बता देता हूं ये मर्चेंट डिस्काउंट रेट है क्या। देखो, मान लीजिए आप जाते हो पेट्रोल पंप पर पेट्रोल भरवाने के लिए, आपने गाड़ी में पेट्रोल भरवाया, उसके बाद आप कार्ड से पेमेंट करते हो। आपके पास मान लीजिए आई सी आई सी आई बैंक का कार्ड है और वहाँ पे मशीन है, पी ओ एस है, और उस मशीन पर आप पेमेंट करते हो। उस पंप ओनर को मशीन प्रोवाइड की हुई है H D F C bank ने। आपने तेल भरवाया हजार रुपये का, तो हजार रुपये आप दोगे ना अपने कार्ड से उस मशीन पर, तो पंप ओनर के खाते में पूरे हजार नहीं जाएंगे। जो H D F C bank जिसकी मशीन है वो पैसे थोड़े काट लेगा। जितनी मर्चेंट डिस्काउंट डिस्काउंट रेट है, मान लीजिए one percent merchant discount rate है, तो दस रुपये काट लेगा H D F C bank इससे पहले कि वो पंप ओनर के खाते में हजार रुपये जमा करवाए। अगर दो परसेंट एम डी आर है यानी मर्चेंट डिस्काउंट रेट है, तो फिर बीस रुपये काट लेगा इससे पहले कि वो पैसे जमा करवाए पंप ओनर के खाते में, यानी नौ सौ अस्सी देगा। अब आपके मन में आया होगा ऐसा क्यों? क्योंकि देखो पूरी जो ट्रांजैक्शन ये कंडक्ट हुई है बीच में एक इंटरमीडिएरी है, जैसे आपने सुना होगा वीजा कार्ड, मास्टर कार्ड, रुपे, ये सब बीच में इंटरमीडिएरी हैं जिन्होंने इस पूरी ट्रांजैक्शन को फैसिलिटेट करवाया। तो जो रुपए मान लीजिए एक रुपया काटा बैंक ने, तो वो किस किस में शेयर होगा? कार्ड इशूइंग बैंक, आपके पास कार्ड था आई सी आई सी आई बैंक का, तो थोड़ा उसको भी रेवेन्यू जाएगा। उसके बाद पेमेंट नेटवर्क यानी master card, Visa card, RuPay card, ये जो इंटरमीडिएरी हैं इनको भी बीच में कुछ रेवेन्यू जाएगा ताकि ये अपने ऑपरेशंस चला सकें। और bank that provided P O S machine यानी पंप पर जो H D F C bank ने मशीन प्रोवाइड की थी, कुछ H D F C bank अपने पास भी रखेगा। तो इस प्रकार से ये एम डी आर जो है वो डिवाइड हो जाती है विभिन्न स्टेक होल्डर्स के बीच में। अब आप ध्यान से सुनिएगा, एम डी आर का तो चलो बेसिक हमने डिस्कस किया। सरकार ने दो हज़ार बीस इक्कीस के बजट में अनाउंस किया अगर रुपे कार्ड है या फिर यू पी आई से पेमेंट होती है तो फिर एम डी आर लगेगा जीरो परसेंट। यानी आपने पेमेंट की पेट्रोल पंप पर जाकर और रुपे कार्ड यूज किया आपने, तो फिर H D F C bank कुछ नहीं काटेगा, जीरो रुपए काटेगा और सारे के सारे जो पैसे हैं वो पंप ओनर के खाते में डाल देगा।
लेकिन अब दिक्कत क्या है, सरकार ने ये अनाउंसमेंट की सिर्फ रुपे एंड यू पी आई के लिए, जबकि वीजा, मास्टर कार्ड्स इन इंटरमीडियरीज के लिए सरकार ने ये घोषणा नहीं की। अब ये बैंक तो बहुत स्मार्ट हैं, बैंक सोचते हैं कि अरे रुपे कार्ड होगा तो फिर हमें एम डी आर में कोई फ़ायदा नहीं होगा, मर्चेंट डिस्काउंट रेट जो है वो तो जीरो मिलेगी, हमारा बहुत सारा रेवेन्यू चला जाता है। तो बैंक्स अब क्या करते हैं, रुपे कार्ड के साथ टाई अप करते ही नहीं है। बैंक्स टाई अप करने लगे हैं ज़्यादा वीज़ा कार्ड के साथ, मास्टर कार्ड के साथ, क्योंकि उन्हें पता है वीज़ा कार्ड और मास्टर कार्ड अगर इस्तेमाल होगा पेमेंट करने के लिए तो एम डी आर लगेगा, और एम डी आर लगेगा तो इसका मतलब हमें भी कुछ रेवेन्यू प्राप्त होगा। तो राइटर ये बोलना चाहते हैं, सरकार ने भी तो गलती कर दी ना, सरकार ने सिर्फ रुपे कार्ड और यू पी आई के लिए बोला कि एम डी आर जीरो रहेगा। अरे आप सबके लिए बोल दो ना, वीज़ा कार्ड के लिए भी बोल दो, मास्टर कार्ड के लिए भी बोल दो, ताकि बैंक्स कार्टल ना बनाए और रुपे कार्ड को छोड़ के वीज़ा कार्ड और मास्टर कार्ड के साथ टाई अप ना करें। ये राइटर बोलना चाहते हैं। राइटर ये भी कहना चाहते हैं कि देखो एम डी आर तो या तो बिल्कुल ही कम होना चाहिए या फिर जीरो होना चाहिए, ऐसा यूरोप के सेंट्रल बैंक्स में है। और फ़ायदा ये होता है एम डी आर अगर जीरो होता है तो ज़्यादा पेमेंट्स होती हैं। अब कई सारे पेट्रोल पंप तो ये मशीन लगाते ही नहीं है, ये सोच के कि अरे बहुत सारा तो पैसा कट ही जाता है, दस दस रुपये कट जाते हैं, हज़ार रुपये का तेल अगर कोई भरता है तो मशीन से हमें नुकसान होता है, हम नहीं लगाएंगे मशीन। मशीन नहीं लगवाएंगे तो फिर डिजिटल पेमेंट्स होती नहीं है। अगर डिजिटल पेमेंट्स ज़्यादा इंश्योर करनी है तो आप एम डी आर जीरो कर दो ना, या फिर कम से कम कर दो। ये राइटर बोलना चाहते हैं।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.